सुप्रभात। हिंदी की इस कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा नौ की पाठ्यपुस्तक व्याकरण निपुण के पाठ दो, SAMAS का अध्ययन करेंगे। SAMAS, संस्कृत धातु अस, जिसका अर्थ है संक्षेप करना, में सम उपसर्ग जोड़कर SAMAS शब्द बना है। SAMAS शब्द का अर्थ है समाहार या मिलाप। इस प्रकार हम पाते हैं कि SAMAS का अर्थ संक्षेपीकरण हुआ। उदाहरण देखें, पुरुषों में है जो उत्तम अर्थात पुरुषोत्तम, राह के लिए खर्च अर्थात राह खर्च, विष को धारण करने वाला अर्थात विषधर। अतः हम कह सकते हैं कि दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से नए शब्द बनाने की प्रक्रिया को SAMAS कहते हैं। बच्चों, आपने यहाँ SAMAS की परिभाषा समझ ली होगी। उपर्युक्त परिभाषा के आधार पर SAMAS में निम्नलिखित बातें स्पष्ट होती हैं। पहला, SAMAS के लिए कम से कम दो पद आवश्यक होते हैं। इसमें पहला पद पूर्व पद कहलाता है और दूसरा पद उत्तर पद। दूसरा, SAMAS होने पर दोनों पद या अन्य अधिक पद मिलकर एक संक्षिप्त रूप धारण कर लेते हैं। दोनों के मेल से बना यह संक्षिप्त रूप समस्त पद कहलाता है। तीसरा, SAMAS प्रक्रिया में बीच की विभक्ति का लोप हो जाता है। जैसे उदाहरण स्वरूप देखिए, पूर्व पद है नीला, उत्तर पद है कमल। ये दोनों पद है जो चिन्ह से जुड़े हैं, लेकिन जैसे हमने इन दोनों पदों को समस्त पद में परिवर्तित किया तो इनके चिन्ह का लोप हो गया। हवन सामग्री, यहाँ भी ध्यान से देखिए, ये के लिए विभक्ति से जुड़े हैं और जैसे ही समस्त पद में परिवर्तित हुए तो के लिए चिन्ह का लोप हो गया। घन पूर्व पद, श्याम उत्तर पद, यहाँ भी के समान चिन्ह से जुड़े हैं और जैसे इन दोनों पदों को समस्त पद में परिवर्तित किया गया तो यहाँ भी के समान चिन्ह विभक्ति का लोप हो गया। सात दिनों, यहाँ भी का समूह चिन्ह से जुड़े हैं और जैसे ही समस्त पद में परिवर्तित हुए तो यहाँ भी विभक्ति का लोप हो गया। SAMAS विग्रह, जब समस्त पद के सभी पद अलग-अलग किए जाते हैं तब उस प्रक्रिया को SAMAS विग्रह कहते हैं। जैसे दशानन शब्द का विग्रह होगा दश है आनन, जिसके अर्थात रावण। SAMAS के भेद। SAMAS के छह भेद होते हैं। पहला, अव्ययी भाव SAMAS। अव्यय के योग से बनने वाले शब्द अव्ययी भाव SAMAS कहलाते हैं। इसमें पहला पद प्रधान होता है तथा SAMAS से जो शब्द बनता है वह भी अव्यय होता है। समस्त शब्द के अव्यय रूप में उपस्थित होने के कारण इस SAMAS का नाम अव्ययी भाव SAMAS पड़ा है। अव्ययी भाव SAMAS में पूर्व पद अव्यय होता है और उत्तर पद संज्ञा या विशेषण, जैसे भर पेट, यथा योग्य। आइए इसे उदाहरण से समझते हैं।
अव्ययीभाव समास के उदाहरण। समस्त पद देखिए यहाँ पे, प्रतिमास, और इसका विग्रह होगा हर मास, प्रतिवर्ष हर वर्ष, बेखटके बिना खटक के, यथास्थिति स्थिति के अनुसार, बखूबी खूबी के साथ, साफ साफ बिल्कुल साफ। बच्चों, यहाँ आप अगर जानकारी लेनी है कि अव्ययीभाव समास कैसे हुआ तो आप समस्त पद को एक वाक्य में वाक्य बनाएं और उस वाक्य में इन्हें प्रयुक्त करने पर अगर इसके रूप में परिवर्तन नहीं हुआ तो आपको पता चल जाएगा कि अव्ययीभाव समास है। अगर हम एक उदाहरण स्वरूप हम आपको समझाते हैं कि प्रतिवर्ष, तो अगर आप इसे एक वचन में बनाइए तो स्त्रीलिंग में मैं प्रतिवर्ष स्कूल जाती हूँ, पुल्लिंग में करें तो मैं प्रतिवर्ष स्कूल जाता हूँ, बहुवचन में से प्रयोग करिए मैं प्रतिवर्ष वे, वे प्रतिवर्ष स्कूल जाते हैं, वे प्रतिवर्ष स्कूल जाती हैं। तो ध्यान से देखिए तो इस शब्द में, इस समस्त पद में परिवर्तन नहीं हुआ। इस आधार पे कहा जा सकता है कि अव्ययीभाव समास है। आइए आगे बढ़ते हैं। दूसरा है तत्पुरुष समास। जिस सामासिक शब्द का उत्तर पद प्रधान होता है तथा पहले पद के साथ लगी विभक्ति का लोप हो जाता है, वह तत्पुरुष समास कहलाता है। तत्पुरुष समास के कुछ उदाहरण। समस्त पद देखिए, देशगत, विग्रह है देश को गया हुआ। बच्चों यहाँ गत का अर्थ है गया हुआ। यश प्राप्त, यश को प्राप्त। गृहगत, गृह को गया हुआ। स्वर्गगत, स्वर्ग को गया हुआ या स्वर्ग को गत। मरणासन, मरण के निकट। बच्चों जब हम समस्त पद को विग्रह पद में परिवर्तित करते हैं तो विभक्ति चिन्ह दिखाई देने लगते हैं, विभक्ति दिखाई देने लगती है। और जैसे ही हम इसे विग्रह पद को समस्त पद में परिवर्तित करते हैं तो विभक्ति चिन्ह का लोप हो जाता है और पद एक शिरोरेखा के अंतर्गत आ जाता है। दूसरा, तीसरा है कर्मधारय समास, जिसका पहला पद विशेषण और दूसरा पद विशेष्य होता है अथवा एक पद उपमान और दूसरा पद उपमेय होता है तो वह कर्मधारय समास होता है। जैसे विशेषण विशेष्य वाले उदाहरण पहले देखें ध्यान से। विशेषण विशेष्य किसे कहते हैं पहले इसे जान लें।
विशेषण, जिस शब्द से विशेष्य की विशेषता प्रदर्शित की जाए, और विशेष्य जिसकी प्र-, विशेषता प्रदर्शित की जाए उसे विशेष्य कहते हैं। समस्त पद देखिए यहाँ पे, नीलांबर, लाल टोपी, कृष्ण सर्प, नील गगन। विग्रह है बच्चों, विशेषण विशेष्य का चिन्ह जो है वह है जो है। जब हम समस्त पद को विग्रह पद में परिवर्तित करते हैं तो वह है जो चिन्ह दृष्टिगत होने लगता है, दिखाई देने लगता है। और जैसे ही हम विग्रह पद को समस्त पद में बदलते हैं, है जो चिन्ह छिप जाता है, उसका लोप हो जाता है और दोनों शब्द नीला और अंबर एक शिरोरेखा में प्रस्तुत हो जाते हैं, एक शिरोरेखा के अंतर्गत आ जाते हैं। देखिए नीलांबर, नीला है जो अंबर, यहाँ पे है जो चिन्ह से जुड़ा है, लेकिन जैसे हमने है जो चिन्ह हटाया तो नीला और अंबर दोनों शब्द आपके समस्त पद में आ गए। लाल टोपी, लाल है जो टोपी। कृष्ण सर्प, कृष्ण है जो सर्प यानी काला है जो सांप। नील गगन, नीला है जो गगन। बच्चों यहाँ चारों शब्द देखिए है जो चिन्ह से जुड़े हैं। विशेषण विशेष्य का चिन्ह ही है है जो, और लेकिन जैसे ही हम इसे विग्रह पद को समस्त पद में परिवर्तित किया तो सभी चिन्ह आपके विभक्ति चिन्ह यहाँ से विलुप्त हो गए और दोनों पद जो है समस्त पद में एक शिरोरेखा के अंतर्गत आ गया। उपमेय उपमान वाले उदाहरण। उपमेय किसे कहते हैं, उपमान किसे कहते हैं? तो उपमान यानी जो प्रतीक चिन्ह उपमेय की उपमेयता को प्रदर्शित करे उसे उपमान कहते हैं, और जिसके विषय में कहा जाए यानी जिसकी उपमेयता प्रदर्शित की जाए उसे उपमेय कहते हैं। आइए देखें विद्याधन, समस्त पद है विद्याधन, विग्रह पद है विद्यारूपी धन। बच्चों उपमेय उपमान का चिन्ह के समान तथा रूपी, ये दो प्रतीक हैं, इससे हम समस्त पद का विग्रह करते हैं। देखिए ध्यान से कि विद्याधन, विद्या रूपी धन, यहाँ रूपी चिन्ह प्रस्तुत होने लगा और जैसे ही हमने इस विग्रह पद से रूपी चिन्ह को विलुप्त किया तो विद्याधन दोनों शब्द हमारे एक शिरोरेखा के अंतर्गत आ गए। भुजदंड यानी दंड के समान भुजा, दंड यानी डंडे के समान भुजा, यहाँ देखिए के समान, यहाँ पे एक वस्तु देखिए दूसरे वस्तु की उपमेयता प्रदर्शित कर यानी विशेषता को बता रही है। वचनामृत, वचन के समान या वचन रूपी अमृत, वचन कैसे है? अमृत के समान है या वचन रूपी अमृत, अमृत के समान वचन है। यहाँ भी हमने जैसे ही दोनों शब्दों का इस वचनामृत समस्त पद का विग्रह किया तो रूपी विभक्ति चिन्ह दिखाई देने लगा और जैसे ही हमने इसे विलुप्त किया, इन समस्त पद को सम, सम, विग्रह पद को समस्त पद में परिवर्तित किया तो ये दोनों शब्द हमारे एक शिरोरेखा के अंतर्गत आ गए। मुख चंद्र, मुख रूपी चंद्रम या चंद्रमा के समान मुख। तो यहाँ ध्यान से देखिए, यहाँ भी विशेषता स्थापित की जा रही है और जैसे ही हमने इस विग्रह पद को समस्त पद में परिवर्तित किया तो दोनों शब्द आपके रूपी विभक्ति चिन्ह का लोप हो गया और दोनों शब्द एक शिरोरेखा के अंतर्गत आ गए। कर्मधारय SAMAS के अंतर्गत विशेषता विशेषण विशेष्य के अनुसार एक वस्तु की दूसरे वस्तु से विशेषता प्रदर्शित की जाती है या उपमेय उपमान में भी एक वस्तु की दूसरी विषय वस्तु से उसकी उपमेयता को प्रदर्शित करती है, उसकी विशेषता को बताते हैं। चौथा, द्विगु SAMAS. द्विगु SAMAS जहाँ समस्त पद का पूर्व पद संख्यावाचक होता है, अर्थात गिनती को बताने वाला होता है, तथा समस्त पद किसी समूह विशेष का बोध कराता है, उसे द्विगु SAMAS कहते हैं। आइए उदाहरण देखें। समस्त पद में द्विगु यानी दो गायों का समाहार, विग्रह होगा इसका दो गायों का समाहार। त्रिफला तीन फलों का समाहार। चौमासा चार मासों का समूह। चारपाई चार पैरों का सम, समाहार। नवरात्र नौ रात्रियों का समूह। त्रिवेणी तीन वेड़ियों का समूह। बच्चों यहाँ ध्यान से देखिए, विग्रह करने पर या समस्त पद में ही पहला पद हमारा, जैसे हमारी परिभाषा है कि जहाँ समस्त पद का पूर्व पद संख्यावाचक है तो दो गायों, तीन फल, चार मास, चार पैर, नौ रात्रि, तीन वेड़ियाँ। इसमें पहला पद संख्या यानी गिनती को प्रदर्शित कर रहा है, इसलिए इसे द्विगु SAMAS कहा गया है। द्वंद्व SAMAS, जिस समस्त पद में दोनों पद प्रधान हों तथा विग्रह करने में दोनों पदों के बीच और या तथा अथवा जैसे योजक शब्दों का प्रयोग हो तो उसे द्वंद्व SAMAS कहते हैं। द्वंद्व का अर्थ दो या दो से अधिक वस्तुओं का युग्म अर्थात जोड़ा होता है। इसके उदाहरण देखें। समस्त पद है लाभालाभ, विग्रह है लाभ और अलाभ। राम लक्ष्मण, राम और लक्ष्मण। यश अपयश, यश और अपयश, भूख प्यास, भूख और प्यास, धर्म अधर्म, धर्म या अधर्म, भला बुरा, भला या बुरा। बच्चों ध्यान से समस्त पद को देखिए तो यहाँ पर दोनों पदों में लाभालाभ को छोड़ के अन्य पदों में यहाँ योजक चिन्ह से शब्द जुड़े हैं। यह जैसे ही हम इन पदों को, समस्त पदों को विग्रह पद में परिवर्तित करते हैं तो यहाँ पे उस योजक चिन्ह का लोप हो जाता है और योजक चिन्ह और अथवा या तथा अथवा शब्दों में परिवर्तित, चिन्ह में परिवर्तित हो जाते हैं। बच्चों यहाँ देखें लाभालाभ को तो लाभ और हानि, शब्द का अर्थ हुआ लाभ और हानि। यहाँ पे विग्रह करने पे शब्द में लाभ और अलाभ, यहाँ और शब्द दिखाई देने लगा, आपको परिलक्षित होने लगा। जैसे ही हमने इसे विग्रह पद से समस्त पद में परिवर्तित किया तो इसमें से और इस चिन्ह का, योजक चिन्ह का लोप हो गया। यहाँ देखिए विग्रह पद में राम और लक्ष्मण, जैसे हमने इस विग्रह पद को समस्त पद में परिवर्तित किया और इस पद का लोप हो गया और इसके स्थान पे योजक का चिन्ह दिखाई देने लगा। यहाँ देखिए अब यश और अपयश में यहाँ भी चिन्ह दिखाई दे रहा है, लेकिन अगर हमने जैसे इसे विग्रह किया तो और पद में परिवर्तित हो गया, और जैसे ही हमने इसे समस्त पद में परिवर्तित किया तो और चिन्ह और शब्द जो है, पद जो है, यह यह आपका लुप्त हो गया। इसके जगह पे यश, ये योजक का चिन्ह दृष्टिगत होने लगा। इसी प्रकार से भूख प्यास में भी देखिए, धर्म अधर्म भला बुरा में भी, कि जैसे ही हमने समस्त पद को विग्रह पद में परिवर्तित किया तो यहाँ पे और और या ये आपके पद जो हैं शब्द दिखाई देने लगे, लेकिन जैसे ही इन शब्दों को हमने समस्त पद में परिवर्तित किया वहाँ पे और या का लोप हो गया, उसके स्थान योजक के चिन्ह प्रस्तुत होने लगे। बहुव्रीहि SAMAS. बहुव्रीहि SAMAS जहाँ पहला पद और दूसरा पद मिलकर किसी तीसरे पद की ओर संकेत करते हैं वहाँ बहुव्रीहि SAMAS होता है। जैसे विषधर, विष को धारण करने वाला अर्थात शंकर। इस शब्द में विष और धर में से कोई पद प्रधान या गौण नहीं है, बल्कि ये दोनों पद मिलकर किसी तीसरे पद शंकर के लिए प्रयुक्त हो रहे हैं। अतः हम कह सकते हैं कि विग्रह पद संज्ञा पद का विशेषण रूप ही होता है। इनका विग्रह करने पर विशेषण रूप से वाला, वाली, जिसका, जिसकी, जिसमें आदि शब्द पाए जाते हैं। उदाहरण देखिए बच्चों, समस्त पद है कमल नयन, विग्रह है कमल के समान नयन वाला अर्थात विष्णु। महादेव महान है जो देव अर्थात शिव।
अल्प बुद्धि, अल्प है बुद्धि जिसकी, अर्थात विशेष व्यक्ति। उदार हृदय, उदार है हृदय जिसका, अर्थात विशेष व्यक्ति। गजानन, गज के समान आनन है जिसका, अर्थात गणेश। बच्चों यहाँ ध्यान से देखिए, समस्त पद में जितने भी शब्द हैं, जब हमने इनका विग्रह किया तो यहाँ कोई पद प्रधान नहीं है, बल्कि किसी तीसरे अर्थ में। कमल नयन में विष्णु, महादेव में शिव, अल्प बुद्धि विशेष व्यक्ति, उदार हृदय विशेष व्यक्ति और गजानन के स्थान पे गणेश, किसी विशेष व्यक्ति की प्रतीति हो रही है। इस आधार पे कहा जा सकता है कि यह आपका बहुव्रीहि SAMAS है। कर्मधारय बहुव्रीहि SAMAS में अंतर। कर्मधारय बहुव्रीहि SAMAS में सूक्ष्म अंतर पाया जाता है। कर्मधारय SAMAS में पहला पद विशेषण या उपमान होता है, जबकि दूसरा पद विशेष्य या उपमेय, जैसे महात्मा महान विशेषण है जो है जो आत्मा विशेष्य, यानी यहाँ पर ध्यान से देखिए बच्चों की महान विशेषण है, है जो आत्मा विशेष्य, यानी यहाँ पर आत्मा की विशेषता महान शब्द से बताई जा रही है। अब बहुव्रीहि में देखा जाए तो बहुव्रीहि SAMAS में दोनों पद मिलकर किसी तीसरे पद की ओर संकेत करते हैं, जैसे महान आत्मा है जिसकी, अर्थात विशेष व्यक्ति। यहाँ पे न पहला पद मुख्य होता है न दूसरा पद, बल्कि किसी तीसरे पद की विशेषता या किसी तीसरे पद को बताते हैं। लेकिन कर्मधारय के अंतर्गत उपमेय उपमान में एक वस्तु विशेष दूसरे वस्तु विशेष की विशेषता को प्रदर्शित करता है। कुछ अन्य उदाहरण देखें। पीताम्बर में देखिए, पीत है जो अंबर, अर्थात पीताम्बर, यहाँ है जो चिन्ह है कर्मधारय, यानी एक वस्तु विशेष को दूसरे वस्तु विशेष के समान दर्शाया जा रहा है कि वस्त्र कैसा है, पीले अंबर के समान है, तो यहाँ कर्मधारय है। लेकिन हम अगर बहुव्रीहि में देखें, पीत अंबर है जिसके अर्थात श्री कृष्ण, यानी पीले अंबर जिसने पहन रखे हैं, तो कौन है वह? कृष्ण। यहाँ किसी विशेष व्यक्ति की प्रतीति कराई गई है, इस आधार पे आपका बहुव्रीहि SAMAS है। कमल नयन को देखिए, कमल के समान नयन, नयन कैसे हैं? कमल के समान सुंदर हैं। एक वस्तु विशेष को दूसरे वस्तु विशेष के समान सुंदर दर्शाया गया है, तो यहाँ आपका कर्मधारय है, यानी एक उपमेय की उपमेयता कमल से उपमान से प्रदर्शित की गई है। लेकिन दूसरे में देखें बहुव्रीहि में तो कमल के समान नयन है जिसके अर्थात कृष्ण, यहाँ पे कमल के समान नयन वाला कौन है? और तीसरा व्यक्ति, यानी किसी तीसरे अर्थ की प्रतीति हो रही है, उस आधार पे आपका बहुव्रीहि SAMAS है।
द्विगु और बहुव्रीहि SAMAS में अंतर। जहाँ पहला पद दूसरे पद की विशेषता संख्या में बताता है, वहाँ द्विगु SAMAS होता है। जैसे त्रिलोचन, तीन लोचनों का समूह, जहाँ संख्यावाची पहला पद और दूसरा पद मिलकर किसी तीसरे पद की ओर संकेत करते हैं, वहाँ बहुव्रीहि SAMAS होता है। जैसे त्रिलोचन, तीन है लोचन जिसके अर्थात शिव। अन्य उदाहरण से समझें तो अष्टाध्यायी। दूसरे उदाहरण से समझें तो अष्टाध्यायी, आठ अष्ट अध्यायों का समूह। यहाँ पर बच्चों ध्यान से देखिए कि पहला पद दूसरे पद की संख्या से अष्ट से विशेषता प्रदर्शित कर रहा है। दूसरे वाक्य में देखें, आठ है अध्याय जिसके पाणिनि का व्याकरण। यहाँ पर दूसरे में कि पहला पद और दूसरा पद मिलकर किसी तीसरे पद की ओर संकेत कर रहे हैं। आइए तिरंगा देखते हैं। तिरंगे में तीन रंगों का समाहार या समूह। यहाँ पे तीन संख्यावाचक शब्द जो है वह अन्य शब्दों की विशेषता को प्रदर्शित कर रहा है। ठीक है, दूसरे में देखिए तो तीन रंगों वाला अर्थात भारत का राष्ट्रध्वज। यहाँ पे तीसरे वस्तु विशेष की पहचान हो रही है, लेकिन यहाँ पर पहले वाले वाक्य में देखिए जो तीन रंगों का समूह या समाहार, यहाँ पे पहला पद दूसरे पद की विशेषता संख्या से बता रहा है, लेकिन दूसरे पद में किसी तीसरे अर्थ की प्रतीति हो रही है, किसी तीसरे वस्तु विशेष की जानकारी हो रही है। त्रिफला में देखिए तीन फलों का समाहार, यहाँ भी देखिए तो तीन पहला पद जो है अन्य फलों का विशेषता को प्रदर्शित कर रहा है, संख्या से प्रदर्शित कर रहा है। और तीन है फल जिसमें अर्थात औषधि विशेष, यानी तीन फलों वाला, यहाँ पे किसी तीसरे औषधि विशेष की बात की जा रही है। तीन फल हैं जिसमें अर्थात औषधि विशेष, यहाँ पर एक न पहला पद प्रधान है न दूसरा पद प्रधान है, बल्कि किसी तीसरे अर्थ की प्रतीति करा रहा है। बच्चों, अंततः आपको अभ्यास प्रश्न दिए जा रहे हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर अभ्यास पुस्तिका में अवश्य लिखिएगा। यहाँ आपके तीन प्रश्न हैं। पहला प्रश्न है, SAMAS किसे कहते हैं, उदाहरण द्वारा स्पष्ट कीजिए। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित समस्त पदों का विग्रह कर SAMAS का नाम बताइए। तथा तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के समस्त पद बनाकर SAMAS का नाम बताइए। धन्यवाद।